लैंग्वेज से ये आपका संज्ञा संज्ञा विकार लिंग से वीकली लाइव Mock Test हमारा जो है JBT, TET commission, TGT, arts, medical, TET commission और एलटी टैट के लाइव क्लासेस के बैचेस में ये कंडक्ट करवाया गया था। तो उसी को हम आज इसमें डिस्कस करेंगे। 15 क्वेश्चन इसमें टोटल आपके पूछे गए थे without any negative marking. Hello everyone, I am Meenakshi Sharma, welcome back to our YouTube channel HP Amit Education. तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, जिसमें कि हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, तपस्वी ने बहुत तपने के पश्चात यह सिद्धि प्राप्त की है। तो यहाँ पर ये जो तपने शब्द है, इसके स्थान पर भाववाचक संज्ञा शब्द क्या होगा? तपन, तपभूमि, तपस्या या तपोवन। तो ये जो है वो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? साथ साथ में आप भी अपने आंसर्स लगा सकते हैं, खुद को एनालाइज कर सकते हैं। इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी, तपस्या से बना है आपका तपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेकेंड, निम्न वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति उचित संज्ञा शब्द से करें। वह अभी अभी ब्लैक के घर गया है, कोई के घर गया है, दूसरे के घर गया, लोकेश के घर गया या किसी के घर गया है। तो यहाँ पर संज्ञा शब्द को आपने यहाँ पर फिल करना है। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी, लोकेश जो है वो आपका संज्ञा शब्द है, किसी का नाम है, तो वह अभी अभी लोकेश के घर गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द जो है वो द्रव्यवाचक संज्ञा शब्द है? कोयला, साहस, सूरज या विद्यार्थी। कौन सा इसमें जो शब्द है वो आपका द्रव्यवाचक संज्ञा से संबंधित है? तो साहस भी नहीं है, सूरज भी नहीं है, विद्यार्थी भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये जो कोयला शब्द ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है, ये द्रव्यवाचक संज्ञा शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भाववाचक संज्ञा शब्द छांटिए। लघु, तन्मय, वार्धक्य, विश्वसनीय। इनमें से कौन सा जो शब्द है वो भाववाचक संज्ञा शब्द है? तो लघु भी नहीं है, तन्मय भी नहीं है, विश्वसनीय भी नहीं है, लेकिन इसमें यह जो आपका ऑप्शन सी वार्धक्य लिखा हुआ है ये आपका भाववाचक संज्ञा शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस विकल्प में भाववाचक, समूहवाचक और जातिवाचक संज्ञा का जो शब्द क्रम है वो बिल्कुल सही है? ऑप्शंस आपको ये विजिबल है, दासत्व, गोद, जुलाहा, बी कावेरी दिवाली, वर्षा, सी मकान, मैना, काला सागर, डी चांदी, पानी और दौड़। तो कौन सा जो इसमें आपका लग रहा है कि सबसे पहले भाववाचक संज्ञा आई, समूहवाचक आई, then जातिवाचक संज्ञा का यह क्रम है। तो इस क्वेश्चन का जो वो आपका राइट आंसर ऑप्शन ए है, दासत्व भाववाचक संज्ञा है, गोद आपका समूहवाचक है और जुलाहा आपका जातिवाचक संज्ञा है। तो एक सही क्रम आपका ऑप्शन ए में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम, गंगा, पटना, आम और रामायण निम्न में से किस संज्ञा के ये उदाहरण हैं? जातिवाचक संज्ञा के, भाववाचक के, गुणवाचक के या व्यक्तिवाचक के? कौन सी संज्ञा के ये उदाहरण हैं? तो इस क्वेश्चन का जो है वो आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है? दल, ढेर, जवानी या लोहा? कौन सा शब्द आपको ऐसा लग रहा है कि जो भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है? तो अगर आपने इसका आंसर सोचा है ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, जवानी आपका भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस विकारी शब्द जिससे कि किसी विशेष वस्तु, भाव और जाति के नाम का बोध हो उसे हम क्या कहते हैं? सर्वनाम कहते हैं, संज्ञा कहते हैं, कारक कहते हैं या पद कहते हैं? क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, संज्ञा कहते हैं। ठीक है, उस विकारी शब्द जिससे कि किसी भी हमें वस्तु के, भाव के या जाति के नाम का बोध होता है उसे हम संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? तो ये विदुर लिखा है, विदुषी लिखा है, विदुषी, विदुषी। ठीक है, अलग अलग आपके इसमें मात्राओं का डिफरेंस है, शब्दों का डिफरेंस है, तो वर्णों का। तो इसका जो है वो आपने अगर राइट आंसर सोचा ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, विदुषी आपका इस तरह से लिखा जाता है विद्वान का, और स्त्रीलिंग जो है वो आपका विदुषी होता है। इंपॉर्टेंट सारे के सारे ये क्वेश्चन हैं, ठीक है, अंत तक वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द का चयन कीजिए। गजरा, माला, झूमर, हार। तो इनमें चार ऑप्शन में आपको कौन सा ऐसा शब्द लग रहा है जो आपका स्त्रीलिंग शब्द को जो है वो यहाँ पर बता रहा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, माला जो है वो आपका स्त्रीलिंग शब्द होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? आश्चर्य, शब्द, औजार या अपील। कौन सा शब्द आपको ऐसा लग रहा है कि स्त्रीलिंग है, बाकी सभी पुल्लिंग हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, डी अपील जो है वो आपका स्त्रीलिंग शब्द है, बाकी सारे आपके पुल्लिंग शब्द हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? अब पुल्लिंग बताना है, संतान, कड़ी, सरसों का खेत, चील। कौन सा शब्द जो है वो आपका पुल्लिंग जाति का बोध करवा रहा है? तो इस क्वेश्चन का जो है वो आपका राइट आंसर है सी, सरसों का खेत जो है वो पुल्लिंग शब्द है, बाकी संतान, कड़ी और चील ये आपके स्त्रीलिंग शब्द हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? प्रत्यय के आधार पर, क्रिया के आधार पर, संज्ञा या सर्वनाम के आधार पर। किसके आधार पर हम जो है वो शब्दों का लिंग का निर्धारण करते हैं हिंदी भाषा में? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी, संज्ञा। संज्ञा के आधार पर जो है हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो लिंग संबंधी उचित युग्म है। नौकर, नौकरों, पाठक, पाठकों, मृग, मृगी, कमरा, कमरे। तो यहाँ पर आपने बताना है कि जो आपका पुल्लिंग स्त्रीलिंग का बिल्कुल एक सही पेयर कौन सा आपका ऑप्शन है।
तो मृग और मृगी, ऑप्शन सी बिल्कुल आपका यहाँ पर करेक्ट है। इस आज के वीडियो का last question and important question है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? पीतल, धुलाई, काया या इलायची? कौन सा शब्द आपका जो है वो आपका पुल्लिंग है? धुलाई, काया, इलायची जो है वो आपके स्त्रीलिंग शब्द होते हैं, लेकिन ऑप्शन ए पीतल जो है वो आपका पुल्लिंग शब्द है। तो ये थे हमारे डियर स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो I hope आपको हमारा आज का ये वीडियो बहुत पसंद है। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर दीजिएगा और अपनी वैल्यूएबल फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। आपको हमारी छोटी सी कोशिश कैसी लगी। इस तरह के और भी वीडियोस के लिए जो है वो चैनल हमारी जो है इस चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। Thank you.